नमस्कार साथियों, गौरव ज्ञान धारा में आपका स्वागत है। एक जो वैकेंसी का दौर आता है तब बहुत सारे विद्यार्थियों के सामने बहुत सारे ऑप्शन होते हैं कि कौन सी वैकेंसी की तैयारी करनी है। उन्हें पता होता है कि कौन सी वैकेंसी आ चुकी है और किसकी तैयारी करनी है। अब जैसे कि 1stgrade, 2ndग्रेड, रीट, एक बार सारे के सारे ग्रेड थर्ड, ये सारे एग्जाम हो चुके हैं और मुख्यमंत्री जी द्वारा 1 लाख वैकेंसी की घोषणा की है, लेकिन अभी तक स्थिति ये विद्यार्थियों के दिमाग में है कि कौन सी पहले आ रही है और कौन सी बाद में, ये पता नहीं चल रहा है। तो इसमें काफी सारे विद्यार्थी मेरे संपर्क में ऐसे हैं जिनसे मुझे ये जानने को मिला कि डिसीजन नहीं ले पा रहे कि सर आखिर में करें क्या, और वो मतलब कहते हैं ना मौसम नहीं बन पा रहा है कि किस तरीके से तैयारी शुरू की जाए। तो आज संडे है और संडे को स्पेशली अपने गाइडेंस से संबंधित ही वीडियो होता है साथियों। तो संडे को आज अपन थोड़ी सी इस पे चर्चा करेंगे और विद्यार्थियों की डिसीजन लेने में थोड़ी सी हेल्प हो सके ये प्रयास किया जाएगा। तो समय को व्यर्थ नहीं करते हैं, अपन सीधे ही आ जाते हैं मुद्दे पे कि देखो सबसे पहले साथियों मैं आपको यदि बताऊं कि सबसे पहले वैकेंसी आने की किसके आसार लग रहे हैं, यदि मुझसे आप जानना चाहो या मुझे जहां तक विश्लेषण के आधार पर मुझे लग रहा है वो ये है कि एक तो साथियों आपके आएगी कॉलेज व्याख्याता की, ठीक है, कॉलेज व्याख्याता की वैकेंसी आएगी। तो कॉलेज व्याख्याता में यदि आपके पास में नेट और अब सेट यदि आप दिया है, आपने आज सेट का एग्जाम भी था तो सेट दिया है या नेट आपने कर रखा है तो आप कॉलेज व्याख्याता के लिए एलिजिबल है। एमए तो आपकी हो ही रखी होगी तो उसके लिए फिर आप एलिजिबल है। तो सबसे पहले एक तो ये वैकेंसी आएगी, एक आएगी आपके स्कूल व्याख्याता की, ठीक है, स्कूल व्याख्याता की भी पहले आएगी। कारण क्या है? कारण यह है कि शिक्षा विभाग में बहुत बड़े स्तर पर डीपीसी हुई और वाइस प्रिंसिपल बनाए गए, तो स्कूल व्याख्याता की काफी सारी सीट्स खाली हुई है। स्कूल व्याख्याता का एग्जाम भी इन जैसे ग्रेड थर्ड, ग्रेड सेकंड और ग्रेड फर्स्ट, तो सबसे पहले 1stgrade का एग्जाम हुआ था। अच्छा, इस दरमियान मैं यहाँ पे एक अपने सरकार से और प्रशासन से एक निवेदन जरूर करना चाहूंगा कि स्कूल व्याख्याता का परिणाम जो पिछला एग्जाम हुआ था उसका परिणाम पहले निकाला जाए, जल्दी निकाला जाए। कारण यह है कि उसको निकालने से बाकी सीटें एक्सेस नहीं होगी। पहले स्कूल व्याख्याता का आ जाए, फिर वरिष्ठ अध्यापक का आ जाए, फिर ग्रेड थर्ड का आ जाए, तो एक ही सीट पे बार बार कैंडिडेट आने का वो भी चांसेस नहीं रहेगा और स्कूल व्याख्याता में चयनित होने वाले स्कूल व्याख्याता ही ज्वाइन करेंगे, वो दूसरी सीटें खराब नहीं करेंगे, नहीं तो फिर दूसरी सीटें खराब हो जाती है और बेरोजगार अभ्यर्थियों को परेशानी झेलनी पड़ती है। तो इस तरीके से आए, पहले 1stgrade का आ जाए, फिर 2ndग्रेड, फिर ग्रेड थर्ड का आ जाए, तो ये बहुत आसान हो जाएगा। अब बात करें साथियों यहाँ पे तो स्कूल व्याख्याता की वैकेंसी बहुत जल्द आएगी। यदि अपन बात करें कि 1 लाख वैकेंसीज, ठीक है, यदि अपन बात करें 1 लाख तो मानकर चले साथियों कि इसमें से 50% तो शिक्षा विभाग से संबंधित ही रहेगी।
फिफ्टी परसेंट तो शिक्षा विभाग से संबंधित ही रहेगी। और इसमें भी मान लो कि चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी, शिक्षा विभाग के अंदर चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की भी निकाल दी तो ये फिफ्टी परसेंट से ऊपर ले जाएगा हिस्सा। अब यदि आपके दिमाग में शिक्षक भर्ती है कि हमें तो शिक्षक भर्ती के अंदर ही जाना है, तो ये दिमाग में कब आएगा? जब आपके पास में या तो बीएसटीसी है या डीएलएड है या बीएड है, ये कर रखे हैं तब आप शिक्षक भर्ती के लिए एलिजिबल है। तो यदि आपके पास में बीएड है, ठीक है, यदि आपके पास में बीएड है तो आप तीनों ही भर्तियाँ grade third, grade second, grade first, तीनों के लिए एलिजिबल है। अब यहाँ पे क्या है कि बीएड वाला है ना, और बीएड प्लस एमए है, बीएड प्लस एमए है, तो मैं जहाँ तक समझता हूँ आपको स्कूल व्याख्याता की तैयारी कर लेनी चाहिए। ये दोनों चीजें जिनके पास में है उनको स्कूल व्याख्याता पकड़ लेना चाहिए, ठीक है। यदि एक विश्लेषण और अनुभव देखा जाए तो साथियों जितनी तैयारी आप ग्रेड थर्ड के एग्जाम में करोगे उससे कम तैयारी में स्कूल व्याख्याता आराम से निकाला जा सकता है। कारण क्या है कि नीचे लेवल पे जितने एग्जाम होते हैं ना <clears throat> उसमें सिलेबस बहुत ज्यादा फैला हुआ होता है, सिलेबस बहुत ज्यादा फैला होता है, कंपटीशन भी बहुत ज्यादा होता है। जैसे ऊपर लेवल के एग्जाम पे जाते हो आप तो वहाँ पे कंपटीशन कम हो जाता है, प्रश्न लेवल के जरूर आते हैं, आपको सब्जेक्ट पे कमांड चाहिए होगी, प्रश्न बहुत अच्छे लेवल के आते हैं, लेकिन कंपटीशन वहाँ पे कम होता है। अब क्यों? क्योंकि देखो एमए की डिग्री सभी के पास नहीं होती, बीए की और बीएड की डिग्री सभी के पास में है तो वो ग्रेड थर्ड ग्रेड सेकंड में अप्लाई करेंगे, लेकिन एमए की सभी के पास नहीं है तो स्कूल व्याख्याता में अप्लाई कम कर पाते हैं। तो ये कारण रहता है कि यहाँ पे कंपटीशन कम हो जाता है, लेकिन वो लेवल जो है वो जैसी पोस्ट है वैसे ही बढ़ के आता है। तो आप राजपत्रित अधिकारी बनने का अपना ख्वाब जो है वो पूरा कर सकते हैं इसके माध्यम से। सबसे पहले भी यही आ रही है और आपको जानकर खुशी भी होगी और मुझे भी बताते हुए खुशी हो रही है कि स्कूल व्याख्याता के जीके और जीएस का अपन निःशुल्क बैच इसी यूट्यूब चैनल पे शुरू कर चुके हैं। और कल की जो क्लास थी वो चौबीस घंटे में ही, मात्र चौबीस घंटे में सत्तर हजार विद्यार्थी उसका लाभ ले चुके हैं और अपनी नियमित क्लासेज चलेगी। जीके और जीएस दोनों, मतलब पूरा ही फर्स्ट पेपर स्कूल व्याख्याता का पूरा ही मैं आपको यूट्यूब पे करवाने वाला हूं। अपनी सारी क्लासेज यूट्यूब पर ही रहती है, ऐप पर कभी कोई क्लास नहीं दी जा रही है, ठीक है ना। तो ये है। और साइंस की भी आपको बताया था कि भी पांच सात दिन में ही आपके विज्ञान की भी क्लासेस इसी चैनल पर शुरू कर दी जाएगी। तो यहाँ पे आपके पास में बेस्ट ऑप्शन रहता है। अभी ये आएगी भी सबसे पहले यही, आप देख लेना, आपके परिचित या कोई अच्छे अनुभवी शिक्षक परिचित है तो वो भी कहेंगे कि स्कूल व्याख्याता की पहले आएगी। कारण भी बता दिया मैंने आपको। यदि आपके पास में एमए नहीं है तो फिर आपके पास में दो ऑप्शन बच जाते हैं बीएड वालों के पास, ग्रेड थर्ड और ग्रेड सेकंड। यदि उन दोनों में से आप चयनित चयन करना चाहते हैं तो मेरे अनुसार आप वरिष्ठ अध्यापक को पकड़ें।
वरिष्ठ अध्यापक को पकड़े। वरिष्ठ अध्यापक में भी क्या होगा, आपके सब्जेक्ट का फायदा मिलेगा आपको। एक तो सब्जेक्ट पे कमांड अच्छी है तो आप बहुत अच्छा फायदा उठा लेंगे। उसके अलावा क्या होगा कि ग्रेड थर्ड जो है अभी अभी हुई है, आप लोगों को पता है अभी अभी हुई है, आंसर की आई है, अभी तो मेन आंसर की अलग से आएगी, फिर उसमें बहुत सारे दाव पेच है। तो उसके अलावा एक चीज और है कि रीट पात्रता परीक्षा एक और होगी उससे पहले, क्योंकि जो फ्रेश बीएड करके निकले हैं तो वो वापस एलिजिबल कैसे होंगे, तो एक पात्रता परीक्षा और होगी, उसके बाद में ग्रेड थर्ड होगी। यानी ग्रेड थर्ड वाले अभी आप आराम से तैयारी कर सकते हैं। भाई जो स्पेशली ग्रेड थर्ड की करना चाहते हैं तो उनको कोई समस्या नहीं है, लेकिन एक तैयारी करने का एक फ्लो चाहिए होता है, आप आराम से कर सकते हैं। उसके बाद में आपके पास में ऑप्शन रह जाता है ये, फिर आपके पास में ऑप्शन है ग्रेड थर्ड। ये तो हो गई शिक्षक भर्तियों से संबंधित बातें, ठीक है ना। तो शिक्षक भर्ती अब आप डिसाइड करो आराम से बैठकर कि आपके लिए सबसे अनुकूल क्या है। कुछ विद्यार्थियों के दिमाग में ये आती वैकेंसी आसपास तो है नहीं, पढ़ के क्या करें। अभी जैसे मैंने कल बैच शुरू किया तो एक विद्यार्थी का कमेंट आया भी था कि सर अभी तो आसपास कोई वैकेंसी नहीं है तो क्या पढ़े। तो ऐसा है कि घर में जैसे कोई शादी होगी तो जिस दिन शादी है उसी दिन काम थोड़ी किया जाएगा, उसी दिन तैयारी थोड़ी की जाएगी, तैयारी पहले ही होती है। मेरे अनुसार सबसे बेस्ट तैयारी होती है वैकेंसी आने से पहले वाली। उस समय आपका दिमाग स्थिर होता है, आप जितना पढ़ते हो सब याद कर पाते हो, आप अपना दायरा बढ़ा पाते हो, आप बहुत अच्छी तरीके से उसको भुना पाते हो, और फिर जब वैकेंसी आ जाती है तो आपका बहुत काम आसान हो जाता है। वैकेंसीज के बाद तैयारी करने वाले सिर्फ मेरे हिसाब से सम्मानजनक हार के लिए तैयारी करते हैं। कारण क्या है, वैकेंसी आ गई, दो, मान लो दो तीन महीने में एग्जाम है, तो क्या आप उन विद्यार्थियों को टक्कर दे सकते हो जो पिछले छह सात महीने से तैयारी कर रहे हैं, और आप दो तीन महीने में सिर्फ फिर तो वो यूं ही है कि यूट्यूब पर व्यूज बढ़ाने वाली बातें हैं, बाकी कोई नहीं है। तैयारी सिलेक्शन वाली जो होती है वो कम से कम छह से आठ महीने की तैयारी तो माँगता है। अभी मैं आपको ये कहना चाहूँगा, आप चाहे किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ठीक है। इसके अलावा साथियों, इसके अलावा कांस्टेबल, ठीक है, और एसआई की भर्ती, कांस्टेबल, एसआई, आरएस, ये और ईओआरओ का तो अभी एग्जाम है ही, ठीक है, ईओआरओ का तो एग्जाम है ही, ये भर्तियाँ भी आ रही है। और मैं आपको बता दूँ कि जूनियर अकाउंटेंट की भर्ती भी आ रही है बहुत जल्द, यानी कि ऑप्शन आपके सामने आएँगे ना तो एकदम से आएँगे वापस, तो तब हड़बड़ाहट होगी। इससे अच्छा है आप अभी काफी सारा तैयार कर लें मैटर। अब बात विद्यार्थियों के दिमाग में यह भी है एक सवाल कि सर भूगोल तो बदल रहा है, अब हम क्या क्या पढ़ें कि संस्कृति में भी बदलाव होंगे या ये होंगे। तो संस्कृति में ज्यादातर साथियों स्थान बदलने हैं कुछ एक जगहों के, तो वो आप बाद में भी एडजस्ट कर सकते हो। यदि भूगोल के अंदर आपका मन अभी नहीं मान रहा, वैसे मानकर चले कि चार से छह माह के अंदर जो होगी उसमें भूगोल आपके 33 जिले वाले ही रहनी है, ठीक है, जो एग्जाम होना है, क्योंकि जिले बदलना इतना आसान नहीं है जितना आपको लगता है, घोषणा की और बदल गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। बहुत सारी चीजें, परिसीमन होगा अलग से, कई क्षेत्र विवादित होंगे, वो इधर उधर होंगे, बहुत सारी चीजें होगी, उसके बाद में जाकर जिले जो है अस्तित्व में आएंगे। धरातल पर आने में समय लगता है। छह महीने के अंदर जो एग्जाम है वो तो इसी भूगोल के आधार पर होने हैं। फिर भी यदि आपको लगे कि नहीं हमें थोड़ा सा कंफर्टेबल नहीं लग रहा है, तो आप भूगोल को एक बार साइड में भी रख सकते हैं, आप दूसरे सब्जेक्ट तैयार कर लीजिए, आप आरबीएससी की पुस्तकें पढ़ लीजिए, आप एनसीईआरटी की पुस्तकें पढ़ लीजिए। ये जो फ्री टाइम होता है ना साथियों, इसका यदि सदुपयोग कर लिया तो फिर वास्तव में वारे न्यारे हो जाते हैं। फिर सदुपयोग नहीं कर पाते, फिर एंड टाइम पे आपको लगता है अब क्या पढ़े क्या छोड़े, ये लगता है। रही बात पुस्तकों की, तो अभी आपको किसी पुस्तकों की नई की आवश्यकता पड़ेगी नहीं। आप इंतजार कर लीजिए वैकेंसीज आने का, कि वैकेंसीज आने पर आपका और माइंड क्लियर हो जाएगा बिल्कुल कि हाँ इसी की तैयारी करनी है और इससे संबंधित। पुरानी पुस्तकें आपके पास में बहुत सारी है, इतिहास संस्कृति वगैरह कुछ ज्यादा बदलती नहीं है, आप उन्हीं के माध्यम से तैयारी कर सकते हैं। आपको इंटरनेट पे भी बहुत सारी चीजें मिल जाएगी, आपको मैं क्लासेस करवा रहा हूं उससे भी काफी सारा आपके कवर हो जाएगा। तो अभी आप पुस्तकों वाली आप टेंशन छोड़ सकते हैं, आरबीएससी एनसीईआरटी को आधार बना बनाकर आगे बढ़ सकते हैं। जिस भी भर्ती को कर रहे हैं उसका सिलेबस आपके दिमाग में होना चाहिए और सिलेबस के अनुसार आपको आगे बढ़ना है, ठीक है। तो ये देखो, ये भी भर्तियां आप लोगों के लिए आ रही है बिल्कुल कतार में। प्रशासनिक पावर चाहिए कि नहीं को, तो ये बहुत बेटर ऑप्शन है उनके लिए। तो आपको क्या लगता है चार महीने में आरएस थोड़ी निकल जाएगी, तो उसके लिए समय देना पड़ेगा, तो अभी से लगना पड़ेगा कि बिल्कुल अभी से बिल्कुल माइंडसेट क्लियर होना चाहिए, फिर लगना है। ये माइंडसेट देखो, हाँ मैं हूं या चाहे कोई भी शिक्षक है या चाहे कोई भी आपका मार्गदर्शक है, वो सिर्फ आपको ये चीजें बता सकता है जिस तरीके से मैं बता रहा हूं कि ये चीज ऐसे होती है, ये ऐसे होती है। डिसीजन, निर्णय जो होता है वो आपका होता है, और निर्णय आप क्या देख कर लेते हैं, अपनी काबिलियत देख कर लेते हैं, अपना इंटरेस्ट देख कर लेते हैं। कभी भी निर्णय जो है साथियों दोस्त और पोस्ट देखकर मत लेना कि मेरा दोस्त इसकी तैयारी कर रहा है तो मैं वो कर दूं, या इसमें पोस्ट बहुत ज्यादा है इसमें पोस्ट कम है तो इस हिसाब से तैयारी करूं। नहीं, आपकी काबिलियत क्या है, आपका इंटरेस्ट क्या है, आप उसके अनुसार तैयारी करोगे तो 10 सीट में भी आप सीट निकाल दोगे यदि आपका इंटरेस्ट है तो। यदि आपका इंटरेस्ट नहीं है तो 10,000 सीट में भी आप नहीं निकाल पाओगे। तो ये पूरा माइंडसेट होता है, पूरा माइंडसेट का खेल है। सिर्फ पढ़ने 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 से नहीं होता, बहुत सारी चीजें फैक्टर काम करते हैं। यदि उन्हें आपने अच्छी तरीके से समझ लिया तो आपको कोई नहीं रोक सकता। तैयारी जो है पहले से की जाती है। भाई कोई ओलंपिक खेलने जा रहा है तो क्या सिर्फ ओलंपिक खेलने जाएगा तभी वो दौड़ लगाएगा क्या, या तभी उसी एक्टिविटी में भाग लेगा? नहीं, उसके पीछे उसकी 3-4 साल की मेहनत होती है, 10 साल की मेहनत होती है, कई सालों की मेहनत होती है।
तो तैयारी हमेशा साथियों, जब विजय बड़ी पानी होती है ना, तो तैयारी हमेशा पहले से की जाती है, बाद में नहीं। और नकारात्मकता तो दुनिया में इधर उधर बहुत देखने को मिलेगी, अभी क्यों तैयारी कर रहे हो, अभी कुछ नहीं है आसपास, ये नहीं है वो नहीं है। अच्छा, तो नई तैयारी करके आप कौन सा तीर मार लोगे भाई? ये भी तो सोचना कि अभी तैयारी नहीं करेंगे तो अपन नहीं करके कौन सा तीर मार लेंगे। अच्छा, करके तो कहीं ना कहीं ज्ञान में वृद्धि ही होनी है, और जब वैकेंसी आएगी तो चार लोगों से अपन आगे ही रहेंगे। और नहीं करेंगे तो क्या होगा, समय की तो बर्बादी है ही, और अपन ने उस समय में पाया क्या, फिर फिर बाद में आपको लगेगा कि ये समय तो चला गया, लेकिन इस समय में मैंने अर्जित क्या किया। अभी आपको सिर्फ क्या करना है, अभी आपको मैं यदि बताऊं, अभी आपको कुछ भी नहीं, आप कह रहे हो यदि आप एक्स्ट्रा साइड में काम भी करते हैं, बिल्कुल करना चाहिए, कर सकते हो आराम से। यदि हाउस वाइफ है उनको भी टाइम सेट करना अभी आसान हो जाएगा। यदि आप कंपटीशन में बना रहना चाहते हैं और कंपटीशन वास्तव में देखते हैं कि हाँ गवर्नमेंट जॉब के अंदर हमारा कैरियर है, प्राइवेट सेक्टर में भी बहुत सारे स्कोप है, लेकिन आप समझते हैं कि गवर्नमेंट सेक्टर में हमारा स्कोप है, तो आप मानकर चले अभी आपको चार से छह घंटे नियमित पढ़ना है। चार से छह घंटे नियमित पढ़ना है। इस शब्द की बहुत ज्यादा अहमियत है। किसकी? इस नियमित की बहुत ज्यादा अहमियत है। मान लो चार घंटे भी नियमित, नियमित का मतलब है डेली रूटीन के अंदर होना चाहिए। खाना डेली खाते हो आप, सोते डेली हो, आप उठते डेली हो, तो आपको पढ़ना भी डेली पड़ेगा। इससे बहुत ज्यादा फर्क पड़ता है आप लोगों के लिए। जीके बहुत आसान हो जाता है, आपके सब्जेक्ट बहुत आसान हो जाते हैं, पढ़ा हुआ याद रहने लगता है। ये जो है साथियों मूल मंत्र है चार से। फिर बाद में आपको फिर बाद में आपको घंटे डिसाइड करने की जरूरत नहीं पड़ेगी कि हम कितने घंटे पढ़े, या किसी से पूछने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। आपको सिर्फ चार से छह घंटे अभी नियमितता रखनी है। सिटिंग पावर बढ़ जाएगी, जैसे ही वैकेंसी आएगी आपकी सिटिंग पावर और बढ़ेगी, और फिर घंटे आप लोगों के लिए मायने नहीं रखेंगे। आप दस घंटे, बारह घंटे, पंद्रह घंटे कितना पढ़ लेंगे आपको खुद को ही पता नहीं चलेगा। लेकिन ये जो चीज है, ये भी मैं बता दूं कि जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उसमें से मात्र दस परसेंट लोग इस चीज को कर पाएंगे। सिर्फ दस परसेंट लोग, वो भी दृढ़ निश्चय जो होंगे कि हाँ वास्तव में करना है तो करना है, वो वाली फीलिंग जिसके अंदर होगी, हो सकता है दस परसेंट से भी कम ही इस चीज को फॉलो कर पाए। ये भी मैं कह दूं, जितने देख रहे हैं, चाहे एक लाख लोग देख लें तो उसमें से दस परसेंट आप देख लो या उससे भी कम लोग इस चीज को फॉलो कर पाएंगे, क्योंकि ये दिखने में बहुत आसान है लेकिन करने में बहुत मुश्किल है। कि क्या है, चार घंटे डेली पढ़ना है क्या है, लेकिन कभी कोई दोस्त बुलाएगा, कभी कोई मेला लगेगा, कभी कुछ होगा, कभी कुछ होगा, कभी पढ़ने का मन नहीं होगा, कभी मेहमान होगे, कई चीजें। लेकिन इन चौबीस घंटे में से मैं आपको पूरे चौबीस घंटे देने का नहीं कह रहा हूं, इस चौबीस घंटे में से बीस घंटे आप खर्च कर लो आपके ऊपर, कोई भी काम में पीछे के चार घंटे जो है वो आपको आपकी किताबों को, आपकी पुस्तकों को, आपकी जो है पढ़ाई उसको देने हैं। आप अभी मैंने जितने एग्जाम बताए ना आपको, उसमें से किसी को भी टारगेट कर लीजिए और ये चार से छह घंटे की पढ़ाई आप आठ से दस महीने कर लीजिए। मैं एक साल भी नहीं कह रहा हूं, आठ से दस महीने कर लीजिए, आपके पूरा ही अंगुलियों पे होगा, चाहे जीके हो चाहे कुछ भी सब्जेक्ट हो, आपका कोई भी है, आपका पूरा अंगुलियों पे होगा और आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से याद होगा और आप उसके धुरंधर बन जाओगे। लेकिन शर्त क्या है? ये नियमितता, ये शब्द, ये जो है ये शर्त है। चाहे किसी भी क्षेत्र में सफल होना है, कोई भी क्षेत्र है, आप लोग कोई भी क्षेत्र है, आपको ये शब्द जब समझ में आ गया, इसकी अहमियत समझ में आ गई, आपको कोई नहीं रोक सकता, कोई माइका लाल आपको नहीं रोक सकता सफल होने से। तो ये है साथियों, थोड़ा सा बस आज मोटिवेशनल एक चर्चा करनी थी और एक थोड़ा सा आपका विजन क्लियर करना था कि ये चीज है, क्योंकि कई जगह जो नकारात्मकता मिलती है विद्यार्थियों को, अभी तो वैकेंसी नहीं है, ये नहीं है, वो नहीं है। कोई दिक्कत नहीं है, आप नहीं भी पढ़ोगे ना कि अभी वैकेंसी नहीं है, आप नहीं भी पढ़ोगे ना तो भी सिलेक्शन लेने वाले हैं। आप पढ़ोगे तो भी सिलेक्शन लेने वाले हैं, हो सकता है सिलेक्शन लेने में आपका नंबर हो, आप नहीं भी पढ़ोगे तो भी भर्तियां और सिलेक्शन सफलता किसी का इंतजार नहीं करती, उसको पाने वाले बहुत लोग हैं, उसको चाहने वाले बहुत लोग हैं। तो आप यदि माइंडसेट आपका ये रहेगा नहीं अब तो क्या है आराम से कर लेंगे, तो आराम से करने वाले भी हैं और नियमित करने वाले भी हैं। आपको डिसाइड करना है कि आप कौन सी श्रेणी में आना चाहते हैं। भाई सफल लोगों की भी श्रेणी होती है और असफल लोगों की भी होती है। सफल लोगों की श्रेणी कोई विशेष रूप से कोई ऐसी प्रतिभा लेकर पैदा नहीं होते, बस प्रतिभा बनानी पड़ती है, वो बनती है मेहनत के आधार पर। जितनी मेहनत करोगे, जितना घिसोगे, जितना संघर्ष करोगे, उतना निखरोगे। तो यही है, जितनी कंटिन्यूटी रख पाओगे उतना बढ़िया है। बाकी अपनी क्लास का जो टाइम है वो बारह बजे का है, दोपहर बारह बजे अपलोड हो जाती है क्लास। और ये मतलब यूं है कि आप कल वाली क्लास को देखें, बस हर क्लास अपनी ऐसी ही रहती है, पहले भी ऐसी रही थी, आगे भी ऐसी रहेगी। और पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में दे दी जाती है। अभ्यास जो है, यदि प्रैक्टिस कोई करना चाहता है तो GGD एप्लीकेशन पे टॉपिक वाइज टेस्ट सीरीज अभी चल रही है। उससे क्या होगा कि आप लोगों की नियमितता, ये जो नियमित शब्द है ना, उसकी नियमितता बन जाती है। आप लोगों को समझ में आता है कि क्या करना है, कैसे करना है, कितना करना है, वो सारी चीजें यहां से मतलब एक माहौल मिल जाता है। तो ये सारी चीजें साथियों मैंने आपको एक एक चीज डिटेल में बता दी। और एमए वाले जो है, एमए बीएड जिनके हैं, वो स्कूल व्याख्याता बेस्ट ऑप्शन है, आप चुन सकते हैं आराम से और सफल हो सकते हैं। बाकी बीए वाले जो है, बीए बीएड, उनके लिए सेकंड ग्रेड और ग्रेड थर्ड दोनों ऑप्शन है। जिनके पास में बीएसटीसी डीएलएड है वो बिल्कुल आप आ, फर्स्ट लेवल थर्ड ग्रेड दे सकते हैं। और इसके अलावा जैसे ग्रेजुएशन वाले हैं उनके लिए बहुत सारे ऑप्शन और भी है, जैसे कि S I, R S, constable, आगे जूनियर अकाउंटेंट वगैरह और बहुत सारी वैकेंसी आने वाली है। तो अपने इंटरेस्ट के अनुसार, अपने क्षेत्र के अनुसार आपको देखकर चयन करना होगा। मैं हमेशा आप लोगों के साथ में कंधे से कंधा मिलाकर खड़ा रहूंगा। मेरी शुभकामनाएं हमेशा आप लोगों के साथ थी, है और रहेगी। अपन मिलेंगे साथियों अगले वीडियो में, अगली क्लास में। तब तक के लिए राम राम, जय हिंद।